नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रमित श्रीवास और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले कि जो SGPGI का रिजल्ट आया है, जो कि पेपर हुआ था जुलाई में, उसका रिजल्ट आया है। फाइनली दो तीन महीने बाद उन्होंने रिजल्ट दिया है, क्योंकि बहुत सारे विवादों से घिरी हुई वैकेंसी थी ये और बहुत सारे पेपर लीक की भी बात आई थी, लेकिन फाइनली उन्होंने एक रो रिजल्ट दिया है जहाँ पे कि मैंने उसको रैंक वाइज सॉर्ट करके अपने टेलीग्राम चैनल पे देख डाल दिया, जो कि आप देख सकते हैं। वहाँ पे जाके टेलीग्राम ग्रुप का नाम यहाँ पे आ रहा होगा, यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी बुक की पीडीएफ वगैरह चाहिए तो वो भी आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पे अनरिजर्व्ड कैटेगरी की 119 पोस्टें थी, कितने रैंक तक यहाँ पे सिलेक्शन होने के चांसेस है, क्योंकि SGPGI में पहले जो पहले की पोस्टें आई थी, पहले जो वैकेंसी आई थी, उसमें भी दो तीन चार बार वेटिंग लिस्ट आई थी और उन्होंने फाइनली सभी को भर्ती कर लिया था। ये सब जो सीटें आई थी SGPGI की, जिसमें 260 टोटल सीटें थी, जिसमें से 119 अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए थी और एससी कैटेगरी के लिए 114 सीटें थी, एसटी कैटेगरी के लिए 19 थी, ओबीसी के लिए 8 थी, ईडब्ल्यूएस के लिए कोई भी सीट नहीं थी और टोटल 260 सीटें थी। तो इसमें अगर ब्रेकअप हम देखे जाएं इसका पूरा का पूरा जो पोस्ट का, तो इसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी की 119 पोस्ट है और जिसका 119 नंबर आया है यहाँ पे, उसके नंबर लगभग 66.66 हैं। तो इन्होंने मतलब 66.66 नंबर वाले का सिलेक्शन यहाँ पे 119 रैंक तक तो बिल्कुल श्योर है, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी अगर बात करें कि ऊपर कितने रैंक तक सिलेक्शन हो जाएगा, तो फाइनली अगर बात करें तो 150 रैंक तक यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस है। उसका रीज़न ये है कि पोस्ट बहुत पहले आई थी, फॉर्म बहुत पहले भरे गए थे, उसके बीच में यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट से मेरी बात हुई जो टॉप रैंकर्स हैं, वो पहले से या GMCH में या KSSI में या फिर RML में या KGMU में पहले से सिलेक्टेड है, उन्होंने वैसे ही पेपर दिया था, या फिर जो नॉर्सेट का पेपर हुआ है अभी जो मेंस का रिजल्ट आना, वो वहाँ पे सिलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि जिन्होंने इस पेपर में टॉप किया है 70 के करीब वो नंबर लेके आए हैं, जो टॉपर हैं 100 जो लोग हैं टॉपर हैं, उनमें से बहुत कम लोग यहाँ पे ज्वाइन करने वाले हैं। उसका रीज़न सबसे बड़ा यही है कि वो पहले से सिलेक्टेड है सेंट्रल गवर्नमेंट में, या फिर वो कहीं ना कहीं सिलेक्टेड है और उन्होंने अपने जस्ट एक्सपीरियंस के लिए जो पेपर देते रहते हैं, उन्होंने एक्सपीरियंस के लिए पेपर दिया है और वहाँ पे उनका टॉप 100 में रैंक आया है। तो बहुत सारे लोगों से ऐसी बात हुई है, तो यहाँ पे उम्मीद है कि 150 रैंक तक भी सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो आपको इसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी की मैंने बात की 150 रैंक तक। ओबीसी में यहाँ पे सिर्फ 8 पोस्टें हैं, तो यहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा रहने वाला। जो ओबीसी है, जो यूपी के लोग हैं वही ओबीसी में काउंट होते हैं ऑब्वियसली, जो बाहर के अदर स्टेट के, जैसे मैं हरियाणा से तो मैं अनरिजर्व्ड में काउंट हो रहा हूँ यहाँ पे। और जो भी आपका स्कोर आया और जो भी आपका रैंक आया, जो रैंक वाइज लिस्ट है टेलीग्राम पे देखने के बाद आप मेरे को कॉमेंट में नीचे जरूर बताना कि आपका स्कोर कितना था और आपका रैंक कितना था। उससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपकी किस लेवल की तैयारी है, क्या आपको दोबारा कोचिंग करने की जरूरत है या फिर आपको सिर्फ टेस्ट सीरीज लेने की जरूरत है। सारी चीजें यहाँ पे पता चल जाएगी, आप, आपका एनालाइज हो जाएगा इस पेपर की वजह से, क्योंकि यहाँ पे 40 नंबर का नॉन नर्सिंग का पोर्शन भी था। जो 40 नंबर का नॉन नर्सिंग का पोर्शन था उससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि नॉन नर्सिंग में आपके कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। जल्दी से इसका फाइनल रिजल्ट भी आ जाएगा।
और इन्होंने अभी ग्रीवेंस मांगी थी कल तक, आज तक वो हो गई है, 12 तारीख तक हो गई है। तो इसके बाद अब वो फाइनल रिजल्ट दे देंगे, उसके बाद डीवी के लिए बुलाएंगे, कितने बच्चों को बुलाएंगे उसके लिए भी अपने INSTAGRAM पे मैं अपडेट डाल दूंगा। यहाँ पे INSTAGRAM का नाम आ रहा हुआ, यहाँ पे आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं। INSTAGRAM पे जो भी अपडेट आएगी नई या फिर नई वैकेंसी कोई भी आती, चाहे एक पोस्ट हो चाहे हज़ार पोस्ट हो, मैं सारी वैकेंसी की अपडेट वहाँ पर INSTAGRAM की स्टोरीज में शेयर करता रहता हूँ। तो आप वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं आने वाली अपडेट्स के लिए, आने वाली वैकेंसीज की अपडेट के लिए। और नई नई जो अपडेट आती रहती है, कोई भी नया क्वेश्चन आता है, कोई भी नया इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है, कोई भी नई अपडेट आ जाती है, मैं सारी INSTAGRAM पे अपने स्टोरीज में डालता रहता हूँ। उसके बाद हम बात करेंगे कि SGPGI का इतना लेट क्यों हुआ रिजल्ट। 3 महीने के करीब उन्होंने रिजल्ट लेट किया है, लेकिन फाइनली फाइनली जो लोग सिलेक्ट हुए हैं, टॉप 100 में जो लोग सिलेक्ट हुए हैं, उनमें से मैक्सिमम बच्चे वही हैं जो पहले से सिलेक्टेड हैं। क्योंकि बहुत सारा टाइम निकल गया तो ऑब्वियसली लोग जो, जो प्रिपरेशन कर रहा है, जो अच्छे से प्रिपरेशन कर रहा है, वो कहीं ना कहीं सिलेक्ट हो ही जाता है। अच्छे से प्रिपरेशन करने पे आप सिलेक्ट हो जाते हो। इस चीज़ का बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। एक नहीं, चार चार पाँच पाँच जगह आप सिलेक्ट हो जाते हो और जहाँ आपका मन करता है, जो आपके घर के पास होता है, जहाँ आपको सैलरी ज़्यादा मिलती है, वहाँ पर आप फिर ज्वाइन कर सकते हो। तो ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल, बड़ा एग्जाम्पल है कि आप अच्छे से प्रिपरेशन करें। और जो 1400 पोस्टें जो आनी थी SGPGI की, उनकी अभी तो कोई अपडेट नहीं है, लेकिन इस साल के लास्ट तक या अगले साल के स्टार्ट में जरूर से जरूर वो पोस्टें आ जाएंगी। अगर आपको GMCH के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, आपको जरूर अच्छा लगेगा। और सारी ट्रिपल सी प्लस की सारी जानकारी मैंने इसमें डाली है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Channel पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो के लिए लाइक का बटन दबा देना। Thank you so much.